हेलो यूट्यूब फैमिली, तमन्ना के किचन में आप लोग का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं चावल के आटे से आलू वाला पीठा, जो खाने में बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगता देखिए हम आलू लिए हैं, जिसे पहले से ही छिलका इसको उतार लिए हैं और कुकर में डाल दिए। इसको थोड़ा सा पानी डालेंगे और गैस पे इसको उबालने के लिए रख दिए। अब इसके लिए मसाला तैयार कर ले रहे हैं। देखिए सारा मसाला को हम कट कर ले रहे हैं। देखिए प्याज काट लिए, बारीकी से ही काटेंगे छोटे छोटे टुकड़े में, और हरा मिर्चा को भी छोटे छोटे टुकड़े में काटेंगे। और ये लहसुन पत्ता है जो इसमें स्वाद बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगे। ऐसे ही अब धनिया पत्ता भी इस काट लेते हैं। अब आलू उबल गया, अब इसको कुकर से निकाल लेते हैं। देखिए चार सीटी लगाए और आलू उबल गया। ये जो आलू है नया सीज़न वाला आलू है, जो अभी पराठा जो भी बनाएँगे इसका बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। इसको मैश कर लेते हैं। मैश हो गया आलू हमारा। अब इसको हम फ्राई कर लेते हैं। देखिए हमने कढ़ाई ले लिया, उसमें सरसों का तेल डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे और प्याज डालकर थोड़ा सा हल्का फ्राई करेंगे। फिर मिर्चा डालेंगे, हरा मिर्चा, उसको भी थोड़ा सा फ्राई करेंगे। लहसुन पत्ता डालकर थोड़ा फ्राई कर लेंगे और उसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा देर के लिए फ्राई करेंगे। मसाला फ्राई हो गया। अब इसमें मैश किया हुआ आलू डाल देते हैं। इसको भी थोड़ा सा थोड़ा देर के लिए फ्राई कर लेते हैं। अब इसमें थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे, थोड़ा सा मंगरेल डालेंगे जो काला वाला होता है, और इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। सबको मिक्स कर लेते हैं। आखिर में डालेंगे हरा वाला धनिया पत्ता।
देखिए आलू मेरा फ्राई हो गया। अब हम गर्म पानी कर रहे हैं। गर्म पानी अच्छी तरह से कर लेंगे। जो आटा गूनेंगे चावल वाला गर्म पानी से ही करके गूनेंगे, नहीं तो ठंडे पानी से फट जाएगा जो पीठा बनाएँगे। चावल का आटा गर्म पानी से ही गुनाता है। ये गर्म है इसलिए हम चमचा से कर रहे हैं, हाथ से करने से हाथ जल जाएगा। थोड़ा सा अंधेरा दिख रहा होगा क्योंकि लाइट वीडियो बनाते समय कट गया था इसलिए। देखिए हम आटा गून लिए, सॉफ्ट ही आटा रखेंगे नहीं तो पीठा फट जाएगा। देखिए हम एक छोटा सा आटा का टुकड़ा ले लिए, अब इसको चकला बना के इसमें आलू भर दिए और इसको हल्के हल्के हाथ से इसको बंद कर ले रहे हैं अच्छी तरह से, और सारा पीठा ऐसे ही बना ले रहे हैं। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा आप लोग। पीठा सारा बन गया। अब हम कढ़ाई ले रहे हैं, उसमें पानी डाल लेते हैं। पानी को गर्म कर ले रहे हैं। देखिए उबल रहा है पानी, और इसमें थोड़ा सा रिफाइन ऑयल डालेंगे और दो चार चम्मच डाल देंगे इसमें, क्योंकि नीचे लगे ना तलवे में। फिर इसको हम पीठा डालें और इसको पका ले रहे हैं। ये पीठा हम जो बना रहे हैं देसी तरीके से बना रहे हैं, हमारे गांव में ऐसे ही बनता है, जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है।
पीठा हम चेक कर रहे हैं, पीठा दे, देख लेते हैं पक गया। हाँ पक गया है। अब दस पंद्रह मिनट लगा पकाने में। इसको मीडियम आंच पे ही पकाएंगे और ये पक गया। इसको सारा पीठा निकाल ले रहे हैं। देखिए पीठा कितना अच्छा लग रहा है देखने में। एक बार आप लोग ज़रूर बनाइएगा। चलिए हम कट करके इसको दिखा ले रहे हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने।